दोस्तों सब्सक्राइब करें क्रिकेट नाइन यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी वीडियोस मिले आपको सबसे पहले।
Pakistan और बांग्लादेश के बीच खेले गए पहले टी में Pakistan टीम को आखिरी ओवर में जीत मिली। आपको बता दो, पाकिस्तानी टीम ने टी वर्ल्ड कप 2021 में शानदार खेल दिखाया था, लेकिन बांग्लादेश के खिलाफ पहले टी में पाकिस्तानी टीम को जीत के लिए संघर्ष करना पड़ा। बांग्लादेश ने पहले खेलते हुए एक सौ सत्ताईस रन बनाए थे, जवाब में Pakistan ने स्कोर को आखिरी ओवर में हासिल किया। बाबर आजम सिर्फ सात रन बना सके, जबकि शादाब खान ने नाबाद 21 और मोहम्मद नवाज ने बिना आउट हुए 18 रन बनाए। दोनों ने 15 गेंद पर 36 रन की नाबाद साझेदारी करके टीम को चार विकेट से रोमांचक जीत दिलाई। इससे पहले बांग्लादेश ने अपने ही घरेलू मैदान में ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड को टी ट्वेंटी सीरीज में हराया था। जीत के साथ Pakistan ने तीन मैचों की सीरीज में एक जीरो की बढ़त बना ली है। आपको बता दूं, लक्ष्य का पीछा करने उतरी Pakistan ने छियानवे रन पर छह विकेट खो दिए थे। उसे आखिरी तीन ओवर में जीत के लिए बत्तीस रन बनाने थे। ऐसे में लग रहा था कि बांग्लादेश की टीम उलटफेर कर सकती है, लेकिन शादाब खान और मोहम्मद नवाज ने कमाल की बल्लेबाजी की। शादाब ने दस गेंद पर नाबाद इक्कीस रन बनाए, उन्होंने एक चौका और दो छक्का लगाया। वहीं नवाज ने आठ गेंद पर बिना आउट हुए अठारह रन बनाए, उन्होंने भी एक चौका और दो छक्के लगाए। बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में शानदार खेल दिखाया था, लेकिन पहले टी ट्वेंटी में दोनों बल्लेबाज फेल दिखे। बाबर ने वर्ल्ड कप के छह मैच में चार हाफ सेंचुरी लगाई थी, वो सिर्फ इस मुकाबले में सात रन बना सके। रिजवान ने ग्यारह रन का योगदान दिया। फ़खर ज़मान ने चौंतीस और खुशदिल शाह ने चौंतीस रन बनाकर टीम को संभाला। हैदर अली और शोएब मलिक तो खाता भी नहीं खोल सके। इससे पहले टॉस जीतकर पहले खेलते हुए बांग्लादेश ने सात विकेट पर एक सौ सत्ताईस रन बनाए थे। टीम ने पंद्रह रन पर तीन विकेट खो दिए थे। अफीफ हुसैन ने छत्तीस और नूरुल हसन ने अट्ठाईस रन बनाकर टीम को संभाला। आखिर में मेहंदी हसन तीस रन बनाकर नाबाद रहे और टीम को एक सौ बीस रन के पार पहुंचा दिया। Pakistan की तरफ से तेज गेंदबाजों ने शानदार खेल दिखाया। हसन अली ने तीन और वसीम जूनियर ने दो विकेट चटकाए।